हेलो भाई, मेरा नाम है कार्तिक और आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में हमारे पास है भाई S P one twenty five Honda की तरफ़ से ये बाइक आती है भाई, और इसके सेगमेंट में अगर बात करी जाए ना तो ये मोस्ट सेलिंग बाइक है इसके सेगमेंट में। और आती है भाई हीरो की तरफ़ से ग्लैमर 125, टीवीएस की तरफ़ से रेडर 125, और अगर आप थोड़ा सेगमेंट चेंज करो तो Duke 125, RC 125, Pulsar one N S one twenty five, तो ऐसी कुछ बाइक्स आती है। पर भाई सबसे ज़्यादा मोस्ट सेलिंग बाइक यही है इसके सेगमेंट की, क्योंकि भाई एक तो इसमें आता है 125 सीसी का इंजन, पाँच गियर, और भाई ये कम्यूटर सेगमेंट की बाइक है, यानी जो नॉर्मल बंदा है ना जिसको एक बाइक चाहिए पावरफुल भी, माइलेज भी हो, और मतलब बढ़िया एक पैकेज होता है ना पूरा बढ़िया बाइक का, वो जिसको चाहिए तो वो जाता है भाई S P one twenty five पर। तो अब भाई बात करते हैं इसके ओनर से और लेते हैं इसका Ownership Experience. इसको हो चुका है भाई एक साल, तो अब देखते हैं भाई एक साल के अंदर इसमें क्या क्या दिक्कतें आई, क्या क्या परेशानी आई, और ओनर को ओवरऑल कैसी लगी है बाइक, क्या ये बाइक लेने लायक है कि नहीं है, तो वो सब बात करेंगे। तो आओ भाई, इसके ओनर है ये।
हेलो भाई, मेरा नाम है स्पर्श और हम चला रहे हैं फ़िलहाल S P one twenty five. तो वही इसे लिए हुए मोर देन वन ईयर हो चुका है। एक्सपीरियंसेस काफ़ी नॉस्टैल्जिक रहे हैं, कुछ ख़राब भी तो कुछ अच्छे भी।
तो चलो भाई सबसे पहली बात बताओ कि ये माइलेज कितने का देती है आपको?
भाई mileage first of all depend करता है आपकी राइडिंग स्टाइल पर।
हम्म।
ऑल दो मेरा राइडिंग स्टाइल काफ़ी एग्रेसिव है तो मुझे एट लास्ट सिक्सटी दे देती है, चाहे मैं इसे कैसे ही चलाऊँ।
हम्म हम्म।
बाकी हाईवे राइडिंग पर जैसे अपनी स्पीड अबव हंड्रेड रहती है तो उस पर अराउंड फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स रहता है।
मतलब हाईवे पे कम देती है और सिटी में ज़्यादा माइलेज देती है। तो भाई इसका थोड़ा उल्टा सीन है, बल और गाड़ियाँ मतलब जो है ज़्यादा सीसी की होती है वो हाईवे पे ज़्यादा देती है और ऐसे कम देती है सिटी में, बट ये सिटी में ज़्यादा देती है, हाईवे पे कम देती है। और भाई चलो दूसरी बात बताएँ तो इसकी पावर आपको कैसी लगती है? 125 सीसी का जो इसमें इंजन आ रहा है, जिसके अंदर भाई 10.8 पीएस की पावर और 10.9 एनएम का टॉर्क आता है, तो वो आपको कैसा लगता है भाई चलाने में?
भाई मैं ना काफ़ी बाइक्स के साथ रेस करी है, लेकिन इस बाइक की सबसे बढ़िया बात ये लगती है कि इनिशियल में हर बाइक को पीछे छोड़ देती है भाई।
हम्म। हाँ।
हर बाइक को भाई आप अपाचे ले लो, बुलेट ले लो, क्लासिक थ्री ले लो, कोई सी भी बाइक ले लो, इनिशियल में छोड़ देती है।
हम्म। हम्म।
बट जब बात आती है हाई एंड की तो वहाँ पर थोड़ा फीका पड़ जाता है।
हाँ।
लाइक आप थर्ड गियर में रेव कर रहे हो, फोर्थ गियर में रेव कर रहे हो, बट जब आती है बात फिफ्थ गियर की,
मतलब वो थर्ड और फोर्थ गियर में पुश नहीं मिलता।
नहीं थर्ड फोर्थ में मिल जाता है, फिफ्थ में एकदम वो हो जाता है, जैसे अपने कार्स में सिक्स्थ गियर का सीन रहता है, सिमिलर टू दैट.
हम्म हाँ। अच्छा, मतलब जैसे मैंने भी चलाई है ये बाइक तो मुझे भी पर्सनली ऐसा ही लगता है कि भाई फर्स्ट गियर में इसका पिकअप ना होंडा जाना ही ऐसे जाता है कि भाई इसका फर्स्ट और वैसे पिकअप बहुत तगड़ा रहता है। मतलब आप रेस दे के छोड़ दोगे ना क्लच तो आगे से उठा और जाएगी गाड़ी, इतना तगड़ा पिकअप रहता है। तो पिकअप के मामले में सही है। बाकी हायर रेंज में जाके ना, जैसे कि भाई बता ही रहे हैं, हायर रेंज के लिए बनी नहीं है मोटरसाइकिल, कम्यूटिंग के लिए बनी है, सिटी में चलाने के लिए, तो उस हिसाब से एकदम बढ़िया है। तो भाई एक सवाल और मैं आपसे पूछूँगा कि जो इसका पीछे वाला टायर है ये काफ़ी पतला दिख रहा है मुझे। तो ये क्या आपको दिक्कत देता है?
भाई क्यों दुखती नस पे हाथ रख रहे हो यार? माना हम जले हुए हैं उस पर नमक छिड़कने का काम कर रहे हो
नहीं, फिर भी ऑडियंस को जानना है।
भाई ऑडियंस को सीधा सपट जवाब है कि होंडा जो अपनी 125 सीसी सेगमेंट में सबसे टायर दे सकती थी ना भाई, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं ऐसे बड़े इसमें प्रयोग ले रहा हूँ, लेकिन जो सबसे घटिया वाहियात टायर यूज़ कर सकती थी ना, वो ये ये टायर है।
हम्म। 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 हम्म।
क्यों भाई? इसका रीज़न बता रहा हूँ।
हम्म।
पावर इन्होंने अच्छी दे दी ब्रेकिंग भी ठीक ठाक दे दी बट इसका टायर भाई केपेबल नहीं है इसके इंजन को लेकर। क्यों? भाई आप नोटिस करोगे कि इसका ना जो व्हील स्पिन होता है वो डिपेंड करता है टायर के ग्रिप पर विड्थ पर। इसका व्हील स्पिन इतना होता है भाई, आप ऑफ़ रोडिंग ले जाओ, टायर धसता चला जाता है।
हाँ। हाँ।
उसके बाद भाई जब आप हाईवे पर इसे कॉर्नरिंग और लीन कर दो ना, भाई आप में इतना सा भी कॉन्फिडेंस नहीं आता कि हाँ आप लीन कर सकते हो।
मतलब ऐसे लगता है जैसे फिसल जाएगी।
पड़ जाएँगे भाई, गिर जाएँगे, बात ही खत्म।
हाँ। अच्छा तो मतलब ये पीछे वाले टायर की दिक्कत है।
बाकी भाई होंडा ने कुछ सोच समझ के दिया, क्यों?
हम्म।
क्योंकि इस, मेरे को इसमें साठ का माइलेज क्यों मिल रहा है? इस टायर की वजह से। फ्रिक्शन कम हो रहा है तो माइलेज ज़्यादा निकल रहा है, इंजन पे स्ट्रेस नहीं पड़ रहा।
अच्छा। हाँ। तो भाई आपके दिल में होंडा के लिए क्या है, प्यार या नफरत?
ज़्यादा नफरत है भाई, मेरे साथ छोटे बहुत हुई है यार।
तो भाई होंडा के लिए नफरत है मतलब। और आप बाइक के साथ सेटिस्फाइड हो कि नहीं हो?
बिल्कुल भाई।
जो मतलब आपकी नीड्स थी वो फुलफिल कर पा रही है बाइक या नहीं कर पा रही?
भाई देखो, या तो तुम ऐसे कह सकते हो कि जो सौ यूनिट में से एक यूनिट में जो दिक्कतें होती है वो मेरे को ही मिला है, या जो सौ बाइक्स में से एक डिफेक्टेड निकलती है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्टेड निकलता है, वो मेरे निकला है, क्योंकि इस बाइक को लिए वन ईयर हुआ है अप्रोक्स अप्रोक्स, और मुझे इसमें भाई एटलीस्ट मैं इसे भाई एक बंदा क्या एक्सपेक्ट करता है।
अच्छा। चलो भाई आप बताओ इसमें आपको क्या क्या दिक्कतें फेस हो गई है?
चलो भाई बता देता हूँ, जैसे कि मैं अभी बुराई कर ही रहा था, इधर आ जाओ।
हाँ। हम्म हाँ।
सबसे पहले तो भाई मेरे को होंडा ने ये प्रोवाइड करा है, एक सेकंड में इसका गियर निकाल दूँ भाई।
हम्म। हाँ।
हाँ तो भाई भाई ये है एट्टी हंड्रेड एटीन सेक्शन का टायर।
कितने सेक्शन का टायर है भाई ये? अच्छा तो भाई एक बात मैं ना पहले बोलना चाहूँगा कि भाई के साथ ना कुछ नेक्स्ट लेवल ही चोट हुई है। ऐसे होंडा वाले सबके साथ करते नहीं है, लेकिन भाई के साथ स्पेशली कर दी। इनको दे दिए भाई मैक्सिस के टायर।
बिल्कुल
ऐसे दे देते हैं भाई ये सी एट के या कोई भी बढ़िया कंपनी के, पर इनको दे दिए भाई पता नहीं कौन सी कंपनी है मैक्सिस, उसके टायर दे दिए।
भाई, जैसे कार्स में अपना कुमो जाना जाता है वो तो फिर भी थोड़ा ठीक निकल जाता है।
हाँ हाँ
भाई इस टायर की कहानी बताऊं, लेते ही महीने में चार पंचर, ठीक है, लेते ही एक महीने में चार पंचर।
हम्म लेते ही हाँ
उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा इसमें ब्लू कैप है। ब्लू कैप क्यों है भाई?
हाँ।
भाई हम जैसे मिडिल क्लास लोग ऐसे तो है नहीं कि एक महीना हुआ लिए गाड़ी को टायर चेंज कर सकते हैं।
हम्म हाँ।
तो भाई मैंने इसको ट्यूबलेस से ट्यूब करवाया।
हाँ।
चलो ठीक है भाई। भाई मैं मेरे भाइयों के साथ ट्रिप से आ रहा था भानगढ़ से, ठीक है, हमारे यहाँ से 200 कुछ किलोमीटर पड़ता है वो।
हम्म हम्म हम्म।
वापस भाई बीच रास्ते में इसका चक्का जाम हो गया। बेसिकली जो चेन सेट है ये जाम हो गया।
ये पीछे वाला। हम्म हम्म
अब भाई ये बताओ, न्यू ईयर का टाइम है, तुम्हारा चक्का जाम हो गया, बीच रोड पे फंसे हुए हो तुम, तुम्हारे आसपास तुम कुछ जानते नहीं, तुम क्या करोगे?
हम्म हम्म
गाड़ी को एज यूजुअल छोड़ के जा नहीं सकते भाई, थेफ्ट का डर, ऊपर से भाई आसपास कोई मैकेनिक नहीं, क्या करेगा बंदा।
हाँ। हाँ हाँ।
तो भाई मेरे साथ इस बाइक को लेकर ऐसे ऐसे सिचुएशंस हुई है ना, मैं ऐसे हो गया भाई, क्यों ले लिए भाई?
हम्म। अच्छा।
कभी कभी ऐसे आती है मन में, और कभी कभी ये भी आता है कि भाई शायद तक मेरे ही यूनिट में दिक्कत है, क्योंकि काफ़ी लोग जो चला रहे हैं वो इसकी तारीफें ही करते हैं।
हाँ। हम्म। अच्छा।
ऐसे है भाई।
तो ये कुछ सीन है भाई बाइक। तो आप मतलब आप सेटिस्फाइड भी हो तो कहीं कहीं नहीं हो?
बिल्कुल। नहीं हूँ भाई, नहीं हूँ भाई, सीधे। भाई आप मानोगे नहीं, ये जो इसका पीछे पीछे वाला पोर्शन है ना, भाई भाई होंडा किस लिए जाना था उसकी रिलायबिलिटी के लिए।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
इसमें तीन हज़ार रुपये लगा चुका हूँ ऑलरेडी और अब तक भी मेरे को भाई इसमें से कभी कट कट की आवाज़, कभी ऐसा लगता है टायर खुल के पीछे पड़ जाएगा, भाई बिल्कुल भी सेटिस्फेक्शन नहीं है होंडा से तो।
मतलब जो तो अभी लिए हुए सिर्फ़ एक साल ही हुआ है बाइक को।
बिल्कुल भाई।
अच्छा। तो भाई अब हमने बात कर ली इसके इंजन की परफॉर्मेंस की और क्या क्या दिक्कत दी भाई को इस बाइक ने वो। तो अब बात कर लेते हैं भाई इसकी हेडलाइट की परफॉर्मेंस कैसी है रात को, ये बताओ।
भाई एज एन इंडिविजुअल ठीक है ओके है।
हाँ। हाँ।
बट भाई इसके बगल में अगर कोई हेलोजन वाली बाइक आ जाएगी ना नो मैटर स्प्लेंडर प्लेटिना फीकी पड़ जाती है भाई।
हाँ। हाँ। मतलब एलईडी फीकी पड़ जाती है उसके आगे।
तोशाबाजी है भाई सीधी सीधी।
अच्छा बस की मतलब लुक्स के लिए है।
बिल्कुल भाई विजिबिलिटी मतलब विजिबिलिटी ठीक है, लेकिन जहाँ पर कंपैरिजन आ जाता है ना।
और दिख हाँ। मतलब हेलोजन के आगे फीकी है।
बिल्कुल भाई, बिल्कुल।
अच्छा चलो तो भाई फिर मेरा देख पा रहा हूँ यहाँ पे आपने एक स्विच लगा रखा है। तो ये स्विच किस चीज़ का है भाई?
भाई as a rider as a biker एक बंदा क्या चाहेगा कि उसकी गाड़ी में भी चारों इंडिकेटर एक साथ जले।
hmm.
चलो ठीक है भाई, हमने लगाए लेकिन मेरे दिमाग से तो ये बात स्लिप ही हो गई थी कि ये गाड़ी होंडा की है।
अच्छा हाँ।
इसलिए भाई, मानोगे नहीं स्विच लगाया, दो दिन सही से काम किया।
हाँ।
भाई तुम देखोगे ये हमेशा ऑफ़ रहता है।
हाँ।
ऑन ही नहीं करता मैं क्यों?
हाँ।
भाई ऑन करके दो मिनट चलाओगे इसकी बैटरी डाउन
मतलब यार यहाँ पे भी मतलब क्या होंडा ने?
भाई बैटरी है, पता नहीं क्या वो दो सेल लगा के दे दी है, भगवान जाने।
भाई ये देखो भाई भाई को इतनी दिक्कतें झेलनी पड़ रही है बाइक के साथ, क्योंकि यार हम हैं बाइक एंथुजियास्ट, हमको चाहिए भाई बाइक एकदम मस्त परफॉर्मेंस निकाले, मैक्सिमम हम उसकी परफॉर्मेंस निकालते हैं। हम ऐसे नहीं भाई ऐसी बाइक लेके भी हम तीस चालीस की स्पीड पे चला रहे हैं, फिर क्या मतलब है बाइक का। तो भाई हम पूरा कंज्यूम करते हैं बाइक की परफॉर्मेंस को भी और सब चीज़, तो उसमें भाई ये होंडा टिक नहीं पा रही है। ये भाई बनी है नॉर्मल लोगों के लिए जो चलाती है तीस से चालीस की स्पीड पे।
अब भाई मेरे को रिग्रेट होता है कि मेरे को थोड़ी स्पोर्ट्स बाइक लेनी चाहिए थी जो मेरी एग्रेसिव राइडिंग हैंडल कर पाती।
अच्छा तो भाई आपकी एग्रेसिव राइडिंग भी हैंडल नहीं कर पाती है।
भाई एक्चुअली क्या है, जैसे ना मैं कई बार इसको फ़र्स्ट गियर में रेव कर देता हूँ।
हाँ।
भाई ऐसे मान लो कि मैं बाइक को एकदम अच्छे से घीस रहा हूँ, ठीक है?
हाँ।
फ़र्स्ट गियर में रेव करता हूँ, भाई मुझे ऐसा लगता है इसका tyre right hand side slip हो रहा है रेव करते हो भाई।
हाँ। अच्छा।
तो भाई मतलब कि हाँ काम चलाने के लिए ले ली बाइक ऐसा समझ लो, बाकी अब आगे जाके दूसरी बाइक अप करेंगे
हाँ। तो भाई तो आपने चला कितने किलोमीटर दी है ये?
कमी चली हुई है भाई ये तो।
भाई तेरह हज़ार तीन सौ छियानवे एक साल के अंदर भाई ने चला दी है तो फिर तो आप समझ सकते हो भाई के रिव्यू का जो वो है, दिल पे मतलब एकदम दिल से रिव्यू दे रहे हैं भाई, क्योंकि इतनी ज़्यादा चला दी है बाइक को तो कोई भी बंदा फिर झूठ तो क्यों ही बोलेगा। एक हाँ
नॉर्मल राइडिंग करने वाला बंदा नहीं चला सकता भाई एक साल में इतनी बाइक।
हाँ
जो इतना चला लेगा उसे एक्सपीरियंस हो जाता है कि क्या दिक्कत है, क्या नहीं है।
हाँ। भाई, क्या?
बाकी भाई एक और शिकायत, जो भी बंदा इस गाड़ी को कैसे भी लेने जा रहा है ना, भाई आगे वाला ड्रम ब्रेक मत लेना प्लीज़ भाई पाँच छः हज़ार रुपये ज़्यादा लगेंगे डिस्क वाला वेरिएंट ऑप्ट कर लेना, क्योंकि इसकी ब्रेकिंग भी भाई एकदम खत्म है।
हाँ हाँ। अच्छा हाँ।
इसमें जो बेस्ट चीज़ है वो इंजन है।
भाई भाई ने यहाँ पे ले रखा है ड्रम ब्रेक और इसके अंदर डिस्क वाला वेरिएंट भी आता है। तो भाई, आपको रेगरेट है कि आपने डिस्क वाला क्यों नहीं लिया, ड्रम क्यों ले लिया?
भाई मेरी होंडा से दरख्वास्त है कि मेरे से छः हज़ार, पाँच हज़ार की जगह दस हज़ार रुपये ज़्यादा ले ले, लेकिन मेरे को इसमें भाई वो करके दे दे डिस्क।
डिस्क लगा के दे दे।
बिल्कुल भाई।
भाई भाई को क्या है, बहुत बड़ा रेगरेट है कि उन्होंने ड्रम ब्रेक क्यों ले ली, क्योंकि इसकी ब्रेकिंग कैसी है, आप ही बताओ।
भाई इंजन पावरफुल है, ब्रेकिंग कम होना काफ़ी ज़्यादा रिस्की सिनेरियो हो जाता है।
हाँ।
मैं एक बार चल रहा था भाई 80 90 की स्पीड पर क्रूज कर रहा हूँ, अचानक से सामने एक डॉग आ गया।
हम्म। हाँ। हाँ।
उस टाइम भाई इतनी फील हुई ना लाइक वो ब्रेक लग गया ना जाने कैसे ना कैसे करके उस टाइम नहीं लगता ना तो भाई वो भी मरता, मेरा भी एक्सीडेंट होता।
हम्म। मतलब मौत दिखा दी इसने।
बिल्कुल भाई।
तो भाई देख लो, एक Honda S P one twenty five के ओनर का रिव्यू कि एक साल में जिन्होंने भाई साढ़े तेरह हज़ार किलोमीटर बाइक को चला दिया है, वो क्या सोचते हैं एक मतलब ऐसी बाइक के लिए। तो
भाई पॉजिटिव रिव्यू सब दे देंगे बट जो सच्चाई है ना भाई वो वही बताएगा जो एक बाइक एंथुसियास्ट है।
हाँ
क्यों? क्योंकि भाई वो इस बाइक को दूसरी बाइक से कंपेयर करेगा उसके सेगमेंट में।
हाँ
अब कोई नॉर्मल चलाने वाला बंदा है तो हाँ भाई गाड़ी चल रही है तीस चालीस स्पीड में, उसको क्या ही फ़र्क पड़ता है।
हाँ। और क्या भाई नॉर्मल बंदा तो तीस चालीस पे चलाएगा, उसको पता ही नहीं लगेगा बाइक में कुछ दिक्कत है, क्योंकि वो उसकी मैक्सिमम परफॉर्मेंस को टेस्ट ही नहीं कर रहा है। अब हम है भाई, हम पूरी परफॉर्मेंस टेस्ट करते हैं, इसको सौ, एक सौ दस पे भी चला रखी है भाई आराम से तो हम पूरी परफॉर्मेंस निकालते हैं, तब जाके पता लगता है इसमें नेगेटिव्स क्या है, पॉजिटिव्स क्या है और ये सब है कि नहीं भाई।
बिल्कुल भाई बिल्कुल भाई।
तो ऐसा कुछ है भाई रिव्यू। और इंजन की जो वो है रिफाइनमेंट, वो कैसी है
रिफाइनमेंट बहुत अच्छी है। रिफाइनमेंट के लिए मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा होंडा को, उसमें कोई शिकायत नहीं है।
भाई? होंडा जाना ही इसलिए जाता है क्योंकि इनके इंजन ना इतने ज़्यादा रिफाइंड होते हैं, बहुत ज़्यादा। इनके जितनी रिफाइनमेंट आपको किसी में नहीं मिलेगी। लेकिन भाई जो एक बाइकर है, एंथुजियास्ट है, वो भाई please S P one twenty five को थोड़ा सा इग्नोर करे, वो थोड़ा स्पोर्ट्स पे चले जाए, नहीं तो आपको यार थोड़ी दिक्कत फेस करनी पड़ सकती है, जैसा कि भाई ने इतनी दिक्कत इसमें बताई। तो भाई चलो पॉजिटिव्स बता दो अब आपको क्या क्या इसमें अच्छा लगती है बात।
भाई पॉजिटिव्स की बात करें ना, अगर रेडर को साइड में हटा दे तो इसका first of all digital meter, आफ्टर दैट जो रेडर भी मिस कर रहा है किल स्विच।
हम्म। हाँ। हाँ। अच्छा, रेडर के अंदर किल स्विच नहीं आता भाई, और इसके अंदर किल स्विच है,
बिल्कुल भाई। उसके बाद भाई साइलेंट स्टार्ट जो इस
मतलब ये साइलेंट स्टार्ट हो जाती है
बिल्कुल भाई देख लीजिए इसमें भाई वो खुश।
ये भाई। हाँ।
बाकी भाई आपने एक चीज़ देखी, इधर लाओ आपका कैमरा, यहाँ पे डाल रखना मीटर है ना, ये देखा?
हाँ। हाँ। ये देखो भाई बैटरी का कितना बड़ा दिक्कत बना रखा है।
ये तो भाई अभी तक हैजार्ड लाइट मैंने आज से सुबह से इसको ऑन नहीं करी है।
हाँ। हज़ार लाइट बंद ही है तब भी।
अब जैसे मानो मैं इसे चालू कर लेता हूँ, ठीक है?
हाँ।
आज भाई ऑन कैमरा ही दिखा देता हूँ। ये मान लो मैंने ऑन कर ली, अब देखना भाई।
हाँ। हाँ।
ये देखो, अब जैसे दो तीन बार और करूँगा हैजार्ड लाइट ऑन है ना, अब देखना भाई।
हम्म। हाँ।
ये देखो।
मतलब थोड़ी देर बाद तो स्टार्ट होना ही बंद हो जाएगी गाड़ी।
भाई, अभी ऐसे मान लो आप दो मिनट मेरी और वीडियो बना लो, ये हैजार्ड लाइट अपन ने ऑन छोड़ दिया।
हाँ। हाँ।
एक मिनट के अंदर अगर ये बाइक स्टार्ट हो जाए सेल्फ से तो बता देना भाई।
<laughs> तो भाई चलो इसमें ये इतनी बड़ी दिक्कत है, लेकिन इसमें आपको एक एडवांटेज ये है कि आपको पास किक तो है। आप किक मार के स्टार्ट कर लोगे।
रेडर में वो भी नहीं है।
रेडर में तो किक भी नहीं है, फिर आप क्या करोगे?
एक और प्रो बिल्कुल भाई।
तो भाई चलो ये बैटरी की दिक्कत है, पर किक है अपने पास तो इतना दिक्कत भी नहीं है, पर दिल पे दुख होता है भाई।
भाई, बिल्कुल, अब भाई आप ट्रैफ़िक में फंसे पड़े हो, अचानक से ग्रीन लाइट हो गई, आप लगा रहे हो सेल्फ गाड़ी स्टार्ट ही हो रही, पीछे से हॉर्न बजाया जा रहा है।
हाँ। <laughs> हाँ। भाई एक लाख देके भी फिर आपको किकें देनी पड़ रही है तो फिर वो दिक्कत होती है। बाकी ये देखो, लाइट भी बंद होने लग गई और ऐसा कुछ सीन है भाई। तो भाई ये तो अपन ने पूरी बाइक की बात कर ली, Ownership Review ले लिया। अब आप बताओ कि आप क्या प्रेफर करोगे कि कोई बाइक ये ले या ना ले, और कैसे टाइप के लोग लें और कैसे ना ले?
भाई बीइंग अ टीनेजर लेकिन भाई एक जो कॉलेज गोइंग है, वो बंदा क्या पसंद करेगा कि मेरी बाइक ऐसी दिखे जिसकी अपनी रोड अपीयरेंस हो।
हम्म। हम्म। हाँ।
टू बी ऑनेस्ट मैं इस बाइक पे जाना नहीं चाहता था, मैं जाना चाहता था रेडर 125 पर।
हम्म। हाँ।
बट भाई हाइट की वजह से थोड़ा मामला खराब हो गया, जैसे आप देख पा रहे हो।
हाँ। भाई की हाइट कुछ ज़्यादा है।
तो भाई, वो क्या है बाइक थोड़ी कॉम्पैक्ट है।
हम्म। हाँ।
वो उन लोगों को भी सूट करेगी जिनकी height around five eight five ten है।
हाँ।
मेरी हाइट सिक्स फिक्स है तो वो भाई वहाँ पर मेरे को थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, इसलिए मैं इस बाइक पर गया।
हाँ। हम्म।
अब आपको फाइनल वर्डिक्ट दे देता हूँ किन लोगों को लेनी है, किन लोगों को नहीं।
हम्म। हाँ।
फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जिनकी हाइट थोड़ी लंबी है, वो या तो इस पर जा सकते हैं, थोड़ा और पैसा हो तो N S one twenty five would be a better option सेकेंडली जो माइलेज को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, उसको कंसिडर करते हैं, वो इसे ले सकते हैं, क्योंकि आप इस गाड़ी को भाई अच्छे से खींचो, कुछ भी करो, साठ का माइलेज तो दे ही देगी।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
सेकेंडली काफ़ी अच्छा मॉडल वॉडल मिल जाता है। अब मैं बताता हूँ, ये बाइक किनको नहीं लेनी, जिनकी हाइट भाई ज़्यादा भी बड़ी ना हो, क्यों?
हम्म। हम्म।
क्योंकि भाई इसकी हाइट ज़्यादा है तो कुछ लोगों के पैर पहुँचे ना पहुँचे।
हाँ।
सेकेंडली जिन लोगों को एक स्पोर्ट्स बाइक टाइप की चाहिए वो मतलब इसे, क्योंकि भाई ये ऐसी बाइक है जो एक टीनेजर भी चला सकता है, एक यंग गाय भी चला सकता है, साथ ही साथ एक एज्ड पर्सन, एक जॉब पर्सन, एक सैलरीड पर्सन भी चला सकता है इस बाइक को।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
तो भाई यही है फाइनल वर्डिक्ट कि अगर आप रेडर पर जा सकते हो तो it would be a better option for you.
हम्म। यहाँ पे हमने इसको ऑन करके बस दो थोड़ी देर के लिए ही छोड़ा था और भाई जो हम बता रहे थे वो हो गया है। ये देखो हजार लाइट भी बंद है अभी तो ऑन नहीं है। और ये देखना भाई, ये देखो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही है।
ये देखो। देखा? क्या सीन हो रहा है? अब गाड़ी गाड़ी स्टार्ट होने का नाम ही नहीं ले रही है भाई। तो ये दिक्कत फेस होनी पड़ रही है भाई भाई को बैटरी रिलेटेड इस हज़ार लाइट की वजह से। बस यार ये इतनी भी कोई भारी चीज़ नहीं है जो बैटरी को इतना ज़्यादा वो कर दे। अगर कोई मोटा वाला हॉर्न वॉर्न होता तो तो फिर भी समझ आती है बात। पर भाई ये एक हज़ार लाइट का स्विच है बस बस वो बाईपास होता है अंदर सिस्टम, स्विच स्विच लगता है बस, उसी में ही बैटरी ऐसी हो गई।
भाई पता है मेन दिक्कत की बात क्या है?
हम्म।
भाई खड़ी गाड़ी में हज़ार लाइट जले समझ आता है ठीक है?
हाँ।
जब बाइक चल रही है तब बाइक बैटरी पर थोड़ी चलती है वो तो इंजन के पावर पे चलती है।
हाँ। हाँ।
भाई जब भी बाइक चल रही है तो इंजन से पावर लेनी चाहिए तब भी बैटरी डाउन हो रही है।
हाँ।
सबसे पहले तो यही समझ नहीं आता मुझे।
भाई तो ये बहुत बड़ा एक इशू है तो देख लो भाई।